इस वीडियो quiz test में बहुत ही अच्छे सवालों को सेलेक्ट किए गए हैं। नमस्कार, zero Se Genius Tak की इस स्पेशल वीडियो quiz test में स्वागत है आपका। हम इस वीडियो quiz test में आपसे पूछेंगे सामान्य ज्ञान विज्ञान के 25 इंपॉर्टेंट सवालों को जो आपके प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, अर्जुन पुरस्कार 1961 से किसे प्रदान किया जाता है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय। ज्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, खिलाड़ियों को। क्वेश्चन नंबर 2, बिहू किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? राइट आंसर है option number A, Assam. Question number 3, सिनेमा के क्षेत्र में दादा साहेब पुरस्कार किस वर्ष से शुरू किया गया? सवाल अच्छे हैं। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1969 से। क्वेश्चन नंबर 4, शरीर में विटामिन-A कहां संचित रहता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यकृत। क्वेश्चन नंबर 5, WTO के मुख्यालय कहां पर स्थित है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जिनेवा। आगे सवाल है, हीरे की खान पन्ना किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर है option number A, Madhya Pradesh, MP Bhopal. Question number next, द्रोणाचार्य पुरस्कार 1985 से किसे प्रदान किया जाता है?
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, खेल प्रशिक्षकों को। जो खेल सिखलाते हैं उन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार 1985 से प्रदान किया जाता है। Question number eight, ग्रीन पार्क स्टेडियम कहां पर स्थित है? राइट आंसर है option number C, Kanpur. Question number nine, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? राइट आंसर है option number D, Narmada. Question number ten, ध्यानचन्द स्टेडियम कहां पर स्थित है? राइट आंसर है option number B, Lucknow. Question number next, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। ग्रैमी पुरस्कार उन्नीस सौ उनसठ से किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? सवाल अच्छे हैं। ग्रैमी पुरस्कार उन्नीस सौ उनसठ से किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, संगीत। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, भू आंदोलन को सर्वप्रथम किसने शुरू किया था? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, विनोबा भावे ने। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, चौथ नामक कर कौन वसूलता था? चौथ नामक कर कौन वसूलता था? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मराठा ने। मराठा लोग चौथ नामक कर को वसूला करते थे। आगे सवाल है, राष्ट्रपति भवन किस पहाड़ी पर स्थित है? राइट आंसर है option number C, Raisina. Question number पंद्रह, ज्ञानपीठ पुरस्कार 1965 से किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? ज्ञानपीठ पुरस्कार 1965 से किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, साहित्य के क्षेत्र में। आगे सवाल है, भारतीय संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष किसे बनाया गया था? भारतीय संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष किसे बनाया गया था? राइट आंसर है option number C, doctor Sachchidanand Sinha को और अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाए गए थे। आगे सवाल है, कोयला एक प्रकार का क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अवसादी चट्टान। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, दुर्गा पूजा किस राज्य का प्रमुख पर्व त्योहार है? दुर्गा पूजा किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? राइट आंसर है option number B, Paschim Bengal. Question number next, Bhatnagar पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तावन से किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, विज्ञान। क्वेश्चन नंबर 20, हरित क्रांति का संबंध किससे है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, खाद्यान्न उत्पादन से, मेनली गेहूं से संबंधित है। आगे सवाल है, पुलित्जर पुरस्कार 1917 से किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पत्रकारिता के क्षेत्र में। Question number next, bull and bear शब्द का संबंध किस क्षेत्र से होता है? बहुत चर्चा में बना हुआ है ये, डेली अप टू डेट होते रहता है। आंसर होगा option number A, stock market से। बुल एंड बियर शब्द स्टॉक मार्केट से संबंधित है। आगे सवाल है, कलिंग पुरस्कार उन्नीस सौ बावन से किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है?
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, विज्ञान के क्षेत्र में। आगे सवाल है, ओनम किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? राइट आंसर है option number C, Kerala. Question number 25, Abhinav Bindra का संबंध किस खेल से है? ये सवाल पिछले वीडियो के क्यू फॉर you में पूछे गए थे। आप में से बहुत कम लोगों ने इसका राइट आंसर दिए। इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था और भारत का नाम रोशन करा था। ना, आ, नाम है इनका अभिनव बिंद्रा और ये निशानेबाजी करते हैं, निशानेबाजी से संबंधित हैं। आपके, आपके लिए एक सवाल है, यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना होगा, वहां पे लिखना होगा क्यू फॉर you और इसके राइट आंसर। छठ पूजा किस राज्य का प्रमुख पर्व है? तो कमेंट बॉक्स में जाइए, वहां पे लिखिए क्यू फॉर you और इसके राइट आंसर। यदि आपने इसके पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो यहाँ स्क्रीन पे क्लिक करके आप देख सकते हो या आई बटन पे भी आप क्लिक कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो आप अपने मित्रजनों में शेयर भी कर सकते हैं। तो मिलता है फिर नेक्स्ट वीडियो में, आप हमारे साथ रेगुलर जरूर रहिए। जय हिंद, जय भारत।